संतप्त मानस शांत हूँ जिनके गुणों के गान में, वे वर्धमान महान जिन विचरे हमारे ध्यान में। ये भरत का अंतर्द्वंद ये पुस्तक यहाँ पर चल रही है और इसमें भरत का अंतर्द्वंद ही बताना विशिष्ट प्रयोजन है। इस कारण कहानी भरत के जन्म से शुरू नहीं करते हैं, बाहुबली के जन्म से शुरू नहीं करते हैं, ऋषभदेव के जन्म से शुरू नहीं करते हैं, बल्कि ऋषभदेव भगवान को केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई, साथ में इनके एक पुत्र का जन्म हुआ और चक्ररत्न की प्राप्ति हुई। तीनों समाचार उन्हें एक साथ प्राप्त होते हैं। यहीं से उनका अंतर्द्वंद भी प्रारंभ होता है। तो इस दृष्टि से एक कथानक यहाँ से शुरू होगा। पहले अध्याय में तो सिर्फ भगवान की स्तुति जाएंगे दर्शन करने के लिए, उनकी स्तुति भक्ति वगैरह करेंगे तो बहुत अच्छी विस्तार से बहुत बढ़िया भक्ति है। तो पहला अध्याय तो इसमें ही समाप्त हो जाएगा, जिसका पाठ अभी अपने यहाँ पर करेंगे। फिर दूसरे अध्याय में पुत्र जन्म की का उत्सव मनाएंगे और तीसरे अध्याय में फिर चक्ररत्न के साथ में दिग्विजय यात्रा को निकलेंगे। फिर तीन खंड की दिग्विजय कर लेंगे। उसके बाद भरत को विकल्प आएगा भगवान ऋषभदेव के का प्रवचन सुनने का, दर्शन करने का। दिन में तो अवकाश मिलता नहीं है, तो रात्रि के बारह बजे वो वहाँ दर्शन करने जाएंगे। तो वहाँ जाएंगे, भगवान की स्तुति करेंगे और वह पूरा पूरा प्रकरण उससे संबंधित चलेगा। फिर लौट के आएंगे तो बाकी के तीन खंडों की दिग्विजय की यात्रा पूरी करेंगे और वो पूरी हो जाने के बाद में दिग्विजय कैसी है, क्या है, उसका स्वरूप सब वहाँ पर बताया जाएगा। फिर जब अयोध्या के दरवाजे पर आ जाएंगे तो उसके बाद में चक्ररत्न वहाँ रुक जाएगा। तो फिर बाहुबली वगैरह भाइयों को बुलाने का संदेश भेजेंगे, आमंत्रण भेजेंगे बहुत सम्मान के साथ में। और फिर वहाँ से कथा ये चलेगी कि उनका जो अपन तीन युद्ध प्रसिद्ध हैं उनकी चर्चा उसमें बात चलेगी। और उसमें हो जाने के बाद बाहुबली दीक्षा ले लेते हैं और भरत जी का सम्राट का राज्य हो जाता है। तो फिर वो राज्य व्यवस्था जैसी कि उनने पहले कही थी, उनने कैसी बनाई, उसका भी वर्णन उसमें आएगा। इस तरह ये छोटा सा कहा कथानक है जो दस अध्यायों में समाप्त होता है। पहले अध्याय में तो भगवान के दर्शन पूजन करने के लिए वो जाएंगे और उनकी स्तुति करेंगे, यही प्रकरण है। तुम आरंभ करो।
अगर आपके पास ये PDF उपलब्ध हो चुकी है तो आप इसका पहला अध्याय निकाल लें और स्क्रीन पर भी आपको दिखेगी। आप मेरे साथ गुनगुनाएंगे, मेरे साथ बोलेंगे तो इसका आपको असली आनंद आएगा। चलिए हम प्रारंभ करते हैं भरत का अंतर्द्वंद्व, पहला अध्याय। बीत रागता के धनी सब जाने अरहंत, और अनंतानंदमय सभी सिद्ध भगवंत। आचार्य उपजाए अर हैं जितने भी संत, बंधु बारंबार में आवे भव का अंत। भव भव में ही भटकते बीता काल अनंत, मन ही मन सोचे भरत कैसे हो भव अंत। इधर आयुधशाला से अभी अभी आया है एक संदेश, हुई है चक्र रत्न की प्राप्ति। अरे रे सुनो सुनो भरतेश, उधर अंतरपुर से भी मिला अचानक एक सुखद संदेश। हुई है पुत्र रत्न की प्राप्ति, हुआ सबको आनंद विशेष। इसी के बीच एक संदेश देवता गण भी लाए हैं। श्री ब्रसवेश वने सर्वज्ञ सभी मन में हर्षाए हैं। चतुर्दिक छाया है आनंद, अरे आनंद और आनंद समाया सभी मनों में आज। अनंतानंद अनंतानंद। अयोध्या की गलियों में अरे जब फैले ये संदेश, हुआ जन जन को अति आनंद, सभी जन पुलकित हुए विशेष। अरे उल्लास भरे अत्यंत, घरों से निकल पड़े सब लोग, और आपस में करते बात, अरे देखो अद्भुत संयोग। अरे कुछ समझ नहीं आता, करें क्या सोच रहे थे लोग, अरे एक साथ तीन सौ भाग फले यह कैसा योगायोग। इसी को कहते हैं सब लोग, अरे यह महापुण्य का योग। बहुत कम मिलते ऐसे योग, विविध विध सोच रहे थे लोग। भरत ने दिया तभी आदेश, चलो जिनवर के बंधन को, बाद में देखेंगे क्या हुआ, चलो पहले जिन दर्शन को। अरे जिन दर्शन की महिमा भरत के अंतर में छाई, यही कारण है कि यह बात अरे उनके मन में आई। अरे रे पुत्र रत्न की बात, अरे रे चक्र रत्न की बात, नहीं आकर्षित कर पाई, किंतु जिनवर दर्शन की बात प्रथमता उनके मन आई और उनके चित्त को भाई। यही है निर्मलता मन की जो उनके अंतर में छाई।
देखो, इसमें ये तीन संदेश आए। जनता तो कह रही कि कितना बड़ा महाभाग्य है, महाभाग्य फला है तो तीन तीन चीजें एक साथ प्राप्त होने की बात आई। लेकिन भरत का अंतर्द्वंद यहीं से शुरू हो जाता है कि पुत्र जन्म की प्राप्ति हुई है, उसकी बात करें कि चक्ररत्न की प्राप्ति हुई है, उसको संभालें, और भगवान के को केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई है तो उधर जाएं। मेरे कहने का मतलब उनका अंतर्द्वंद यहीं से शुरू हो जाता है।
हम्म।
और अंतर्द्वंद में वे ये निर्णय करते हैं कि सबसे पहले जिनेन्द्र भगवान के दर्शन करने को चलो। उसके पीछे माने उन पुत्र जन्म की प्राप्ति और चक्ररत्न की प्राप्ति को उनने उतना महत्व नहीं दिया। उन्हें जिनेन्द्र भगवान के दर्शन को उनने इतना महत्व दिया। और जब लोगों ने उस तरफ इशारा किया कि पुत्र जन्म की बात भी तो है, चक्ररत्न की बात भी तो है, तो उन्होंने कहा बाद में सोचेंगे, देखेंगे क्या, पहले यहाँ चलो, जिनेन्द्र भगवान के दर्शन पूजन करने के लिए पहले चलो। तो उनके चित्त में जिन दर्शन की महिमा कितना महत्व है जिन दर्शन की महिमा का और पूजन का, कि उसके सामने चक्र रत्न कोई साधारण चीज नहीं है।
हम्म। सही है। हम्म। हम्म।
इतनी बड़ी उपलब्धि को भी उन्होंने कहा बाद में सोचेंगे कि वो करेंगे कि नहीं करेंगे।
हाँ।
और उन्होंने उन्हें एक अंतराय सा लगा, जैसे पुत्र जन्म की प्राप्ति का समाचार और चक्ररत्न की प्राप्ति का समाचार उन्हें एक अंतराय जैसा लगा और वो जनन भगवान के दर्शन करने के लिए गए।
हम्म।
चलो पढ़ो आगे।
सुआ सूतक में तो सब लोग नहीं जाते जिन मंदिर में, भरत को क्यों विकल्प आया अरे जिनवर के दर्शन का। अरे सामान्य जनों को ही सुआ सूतक लगते जानो, सुआ सूतक लगते हैं नहीं बड़े लोगों को यह मानो। जिन
इसमें भी रहस्य की बात है कि देखो कि सुआ सूतक लगता है तो हम तो मंदिर जाना ही बंद कर देते हैं, समाज की तरफ मंदिर जाते ही नहीं हैं और हम मंदिर में जा ही नहीं सकते हैं, भगवान के दर्शन पूजन कर ही नहीं सकते हैं।
हम्म। हाँ।
और भरत चक्रवर्ती को वही विकल्प पहले आया, हमको तो उधर का विकल्प ही नहीं आता है, नहीं जाते हैं माने विकल्प नहीं आता है, क्योंकि हम इस काम में इतना उलझ जाते हैं।
हम्म।
और उनको क्यों विकल्प आया? तो वो कहते हैं कि भाई ये सामान्य जनों की बात है, सुआ सूतक की, बड़े लोगों को नहीं लगते हैं। अरे जिनकी छियानवे हजार पत्नियां हो और जिनके हजारों पुत्र हों होने वाले हैं, यदि उन्हें सुआ सूतक का विचार करने लगेंगे तो कोई ना कोई रोजाना एक आध मरने वाला है, एक आध पैदा होने वाला है।
हम्म।
ऐसी स्थिति में साल भर में वे एक दिन भी भगवान के दर्शन पूजन करने को नहीं जा पाएंगे।
नहीं जा पाए।
इसलिए उनको सुआ सूतक नहीं लगता है।
हम्म।
उन्होंने कहा ये सामान्य लोगों की बात है, महापुरुषों को ये सुआ सूतक नहीं लगता है।
था। जिनेंद्र के दर्शन पूजन किए, विविध विध उत्सव किए अनेक, लिया धर्मोपदेश का लाभ, जगा अंतर में भेद विवेक, विविध विध अंतर में उत्साह, हृदय में उमड़ा भक्ति भाव, और मन मोर नाचने लगा तथा वाणी में प्रगटे भाव। अरे वाणी में प्रगटे भाव और वाणी में फूटे बोल, हृदय में उछले भाव अनंत, अरे भक्ति के भाव अमोल, अरे भक्ति के भाव अमोल, उन्होंने भक्ति की भरपूर। अरे आंखों में आया पूर, देखने लायक मुख का नूर। अरे कर जोड़ खड़े थे भरत, हृदय में उमड़े भाव अनंत। उन्हें लख ऐसा जग को लगा, आ गया उनके भव का अंत। आ गया उनके भव का अंत, उन्हें आया आनंद अनंत। अनंतानंद अनंतानंद, उन्हें आया आनंद अनंत।
देखो, गंभीरता से उनको भगवान के प्रति दर्शन किए और दर्शन करते करते भगवान की भक्ति के भाव अंदर में उमड़ने लगे, एकदम गदगद हो गए और वे अंतर में चले गए। भगवान की भक्ति करते करते उन्हें एकदम अतीन्द्रिय आनंद अंदर से आया तो उनका, उनके चित्त की वृत्ति का ये वर्णन है कि एक भगत की जो स्वयं भक्ति करता है, स्तुति करता है, तो उसको कैसे भाव होना चाहिए। अब यहाँ से भक्ति की बात शुरू होगी तो हम भक्ति जब पढ़ते हैं, जितना भी हमारे लोक में आज तक भक्तामर जैसे महाकाव्य में भी, तो फिर तुमने ये किया, ये किया, तुम ऐसे, तुम्हारे माँ बाप ऐसे थे, तुम ऐसे थे, भक्तों को ये दिया, इसकी ये पीड़ दूर की, और ये तुम सब ठीक कर देते हो, भगवान मेरे, मेरा भी कल्याण कर दो, ऐसी बातें होती हैं। लेकिन यहाँ बिल्कुल भरत ने कुछ भी मांग नहीं की, भगवान के गुणों का सीधा स्तवन किया। तो ये भक्ति को इस दृष्टि से देखने की बात है। गंभीरता से आप थोड़ी लंबी चलेगी, आप शांति से सुनना और उसके एक एक शब्द पर विचार गंभीरता से करना। चला।
भरत को अपने मन ही मन हो रहा था अद्भुत आभास, और उनके मुखमंडल पर छा गया अंतर का उल्लास। उल्लसित भक्ति से जब भरत स्वयं की शक्ति लगा अशेष, ऋषभ के चरणों में हो बिनत स्तुति करने लगे विशेष। अरे रे ऋषभ देव भगवान, आपने पाया केवल ज्ञान, किया चारित्र मोह का नाश, अरे पाया आनंद महान। आपके बीते राग देश, बीत रागी हो गए विशेष। बीत रागी सर्वज्ञ जिनेश, दिया जग को हित कर उपदेश।
देखो, भगवान वीतरागी सर्वज्ञ और हितोपदेशी होते हैं। तो उन्होंने बताया, उनके अंदर भक्ति का भाव उमड़ा तो उनकी, उन्होंने सर्वज्ञता को याद किया, उनकी वीतरागता को याद किया और उन्होंने हित का उपदेश उन दिव्य ध्वनि में करता है सारे जगत को। तो ये तीन चीज़ें सबसे पहले उनके ऐसे गुण हैं कि जिनके कारण ही उनका देवत्व होता है और उनको सारी दुनिया पूजती है। हमारे यहाँ हम जो पूजा भक्ति करते हैं उनमें तीन गुणों की विशेषता है।
हम्म।
किसी को लेने देने की बात नहीं है, फिर आपके अंदर में ये तीन गुण प्रकट हुए हैं, ये बात उनने बताई है।
सही है। हम्म। घातिया कर्म किए चकचूर, अरे हो तुम देवों के देव, अरे अरहंत दशा को प्राप्त आप हो गए जिनेश्वर देव। आपकी सेवा में नित रहे उपस्थित अरे हजारों देव। आपकी महिमा अपरंपार, स्वयं में लीन सदा स्वयमेव। अनंते गुण राजित जिन देव, विराजे समो शरण के बीच। आपकी शोभा अपरंपार, विराजे सत इंद्रों के बीच। प्रसारित दिव्य ध्वनि हो रही, हो रहा हितकारी उपदेश। अरे रे कान लगा कर भव, सुन रहे परम तत्व उपदेश। आपने कहा अनंतानंत गुणों का पिंड आत्मा राम, न इसकी आदि है ना अंत, अनादि अनंत आत्मा राम। शांति का सागर सुख का कंद, स्वयं में ही पूर्ण स्वाधीन। स्वयं से बाहर निकले नहीं, स्वयं में ही है अंतर्लीन। स्वयं में अपनेपन के साथ यदि हो अपने में ही लीन, और अपने में ही जम जाए सहज हो अपने में तल्लीन। सहज सुख शांति प्राप्त हो सहज आत्मा अपने में लवलीन। सहज हो आत्म आत्म राम, मुक्ति पा हो पूर्ण स्वाधीन। आत्मा के साधक सब जीव, मुक्ति में जाना चाहे सभी। जिनेश्वर देव आपके भक्त, मुक्ति को पाना चाहे अभी। अरे मुक्ति में परमानंद, भोगते रहे अनंता काल।
उन्हीं को कहते हैं सब सिद्ध, उन्हीं को सदा नवावे भाल।
इस तरह आप देख रहे हैं कि भगवान की वीतरागता, सर्वज्ञता, हितोपदेशता, इन गुणों का भी वो वर्णन कर रहे हैं। और आप जगत को तो तत्व का उपदेश देकर अपने आत्मा की महिमा बताकर, और वो आत्मा कैसा है, अनंत गुणों का गोडाउन है, अनंत शक्तियों का संग्रहालय है, असंख्यात प्रदेशी है, ऐसा भगवान आत्मा जब अपने में अपनापन स्थापित करता है तो उसे सम्यक दर्शन होता है, अपने को निज रूप जानता है तो उसे सम्यक ज्ञान होता है, जब अपने में ही जमता रमता है तो उसे सम्यक चारित्र होता है और फिर वो अरहंत अवस्था को प्राप्त हो जाता है। फिर चार अघातिया कर्मों का नाश होने पर वही आत्मा सिद्ध अवस्था को प्राप्त हो जाता है। हे भगवान, आपके भगत सभी मोक्ष में ही जाना चाहते हैं, लेकिन वो मोक्ष में जाना स्वयं जब सकाल लब्धि आएगी तभी होगा और वो इसी मार्ग से उन्हें मुक्ति की प्राप्ति होगी। तो ये उन्होंने तत्व ज्ञान में भगवान के सामने मुक्ति की ही बात की। आचार्य समंतभद्र भी कहते हैं ना, आपने ये बताया, ये समझाया कि आपने ऐसा मुक्ति का मार्ग समझाया, ऐसा कह के भगवान की स्तुति करते हैं।
हम्म
वे और दुनियादारी की बातें नहीं करके उसमें मोक्ष के मार्ग का प्रतिपादन करते हैं।
सही है। हम्म।
तो ये स्तुति कैसी होती है, इसको भी इनसे देख करके आप समझ सकते हैं। आपको लगता है यदि भगवान से हम ये नहीं कहें कि आपने इसका इसके अंजन से किए अकामी और द्रौपदी को चीर बढ़ायो और सीता प्रति कमल रचायो, तो उनकी स्थिति ही क्या होगी? मैंने बिल्कुल सफ़ेद झूठ जो बिल्कुल हुआ ही नहीं था उसको कहेंगे तो स्तुति होगी। और जो उनके अंदर में वास्तव में जो गुण हुए हैं, जो मुक्ति का मार्ग उन्होंने अपने समोषण में बैठकर स्वयंद्रों की उपस्थिति में बताया है, वो बताने में स्तुति नहीं होगी। इसलिए ये वास्तविक सच्ची स्तुति है, उसका एक नमूना पेश किया गया है। चलो।
अरे यह भरत आपका भगत, आपके चरणों में रख शीस, नमन करता है बारंबार, प्राप्त करना चाहे आशीष। आत्मा में ही मेरा चित्त निरंतर रमा रहे जिन देव, और कुछ नहीं चाहिए मुझे, आप तो हैं देवों के देव। आपने बतलाया जिन देव, अरे जो jaindhram का मर्म, अरे सौ सौ इंद्रों के बीच कहा है आया चीक जिन धर्म। अरे जो होते ज्ञानी जीव जानते हैं बेवस्तु स्वरूप, नहीं होती भोगों की चाह, जानते हैं बे अपना रूप।
देखो, पहली दो पंक्तियों में ऐसा लगता है कि वो कहते हैं भगवान मैं आपका आशीर्वाद चाहता हूँ। तो तो देखो न मांग तो शुरू कर दी, मांग शुरू कर दी ना कि मैं आपका आशीर्वाद चाहता हूँ।
हाँ।
लेकिन अगली ही पंक्ति में वो कहते हैं कि बस मैं यही आशीर्वाद चाहता हूँ कि मेरा ये चित्त निरंतर अपने भगवान आत्मा के चिंतन में ही रहे और यहाँ वहाँ नहीं भटके।
हम्म।
उनने जगत का कोई भोग सामग्री नहीं मांगी, आशीर्वाद करके उन्होंने ये नहीं मांगा, उन्होंने तो ये मांगा कि मेरा चित्त इसमें ही लगा रहे।
सही है। हम्म।
और उन्होंने ये कहा कि आपने समोसर में बैठकर सौ इंद्रों के बीच में ये कहा था कि जैन धर्म अजाचीक है।
सही है। हम्म। हम्म। हम्म।
अजाचीक का मतलब होता है कि उसमें मांगने की वृत्ति नहीं होती है।
हम्म।
इसलिए आपका जो भगत ज्ञानी धर्म को भी होगा वो आपसे कुछ मांगेगा नहीं।
हाँ। हम्म।
मांगने की कोई भाषा कहीं आ जाए तो वो अपने आत्मा का हित की बात ही की भावना ही प्रकट करता है। इस तरह उन्होंने कहा कि जैन धर्म अजाचीक है, उसमें मांगने की वृत्ति नहीं होती है, है ना।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से उन्होंने ये बताया कि वो कभी भी लौकिक विषयों की कामना वो नहीं करता है।
भगवान तो हमारे नाथ हैं, हमारे सब कुछ हैं, हम उन्हीं से नहीं मांगे तो फिर किससे मांगे?
जब भगवान का स्वरूप हम नहीं समझते हों कि भगवान कुछ देते ही नहीं हैं, वे पूर्ण वीतरागी हो गए हैं, तो हमने उनको वीतरागी स्वरूप को नहीं समझाया है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
यदि वो सब जानते हैं कि भविष्य में किसका क्या होने वाला है और इसलिए वो उनके पास कुछ है ही नहीं, जो नग्न दिगंबर होकर सब घर बार छोड़ के चले गए हों और वहाँ जब केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई हो तो उनसे कुछ मांगना ये ना समझी की बात है ना।
हम्म। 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 हम्म।
तुम ये कहते हो कि हम अपनी भगवान से नहीं मांगे तो किससे मांगे, तो तुम माने मांगना तो तुमको है ही।
हम्म। हाँ।
वो कहते हैं भगवान के भगत की वृत्ति मांगने की होती ही नहीं, मांगना उनके ख्याल में आता ही नहीं।
हम्म। हम्म।
जो भगवान को से कुछ मांगता है वो भगवान के स्वरूप को नहीं समझता है, ना वीतरागता को समझता है ना सर्वज्ञता को समझता है।
सही है। हम्म हम्म।
वीतरागता को इसलिए नहीं समझता कि जब उन्हें रंज मात्र राग द्वेष है ही नहीं तो वे कैसे मांगे, कुछ किसी को कुछ देंगे, लेने की बात सोचेंगे।
हम्म।
और उनके पास कुछ है ही नहीं और उन्हें देने का भाव है ही नहीं, और जो कुछ जिसको मिलना है उस, उसके पुण्य पाप के अनुसार वो सब उन्हें पता ही है और उससे ज़्यादा कभी मिल नहीं सकता।
हम्म। हम्म।
तो उनके सर्वज्ञ वीतरागी स्वरूप को हम समझेंगे तो उसके अंदर मांगने की वृत्ति ही खड़ी नहीं होगी। हाँ।
नहीं मांगेंगे तब तो कुछ मिलना ही नहीं है, और अगर गलती मांग लिया फिर गलती से मिल गया तो मांग लो, नहीं मांगे तब तो मिलना है ही नहीं, तो बात कंफर्म है ही हंड्रेड परसेंट।
हाँ। हाँ।
और मांग लिया फिर अचानक मिल गया तो मांगने में क्या जाता है।
इसका मतलब अचानक मिल गया, माने अपनी मांगने की वृत्ति नहीं छोड़ना चाहते हैं हम। वो तो कहते हैं भगवान की सच्चा भगत वो ही है जो भगवान का सच्चा स्वरूप समझे, और भगवान का सच्चा स्वरूप नहीं समझता है, उनकी वाणी को सार नहीं समझता है और उसके अंदर से मांगने की वृत्ति समाप्त नहीं हुई है, तो वो भगवान का सच्चा भगत है ही नहीं।
हम्म। हम्म।
भक्ति में ऐसा होता ही नहीं है।
सभी का अपने में अपनत्व, सभी का अपने में स्वामित्व, सभी अपने अपने करता और सब अपने ही भोक्ता। किसी का कोई कुछ ना करे, सभी हैं अपने में स्वाधीन। किसी से लेना देना नहीं, सभी हैं अपने में लवलीन। अरे अपनापन अर ममता और करता भोक्तापन सभी, सभी कुछ अपने में ही रहे, सभी कुछ भिन्न भिन्न है अभी। अरे रे एक क्षेत्र में रहे, मिले ना कोई किसी से कभी। अरे रे यहाँ वहाँ ना कहीं रहे, बस अपने में ही सभी। जिनेश्वर देव आप भी कभी किसी का कुछ भी करते नहीं। सभी गुण पर्यायों के साथ सभी द्रव्यों को जाने सही। आज तक हुआ उसे जाने और होगा उसको जाने। सभी की रग रग पहचाने और अपने को भी जाने।
ये भी तत्व की बात है ना कि अपने में अपनत्व, माने एकत्व और ममत्व और कर्तृत्व और भोक्तृत्व, ये जीव पर पदार्थों के साथ अपनापन करता है, उसका स्वामी बनता है, उसका कर्ता भोक्ता बनता है, इसलिए अनंत संसार में घूमता है।
न एक किसी का भगवान करता धरता है, न ये आत्मा किसी का करता धरता है। आत्मा स्वयं का है, स्वयं का स्वामी है, स्वयं का ही करता है, स्वयं का ही भोगता है। और ये बात हे जिनेश्वर देव, आप बहुत अच्छी तरह गहराई से जानते हैं कि न जगत में कोई किसी को कहता है न रहता है, और आपकी उसकी रग रग आप पहचानते हैं सब। तो आ, आ, ये आपने हमको बताया है, तो जब ये नक्की है तो फिर हम उनके अंदर मांगने की वृत्ति कैसे उठ सकती है? तो ये भी बिल्कुल वस्तु स्वरूप का समय के आसार के अनुसार ही ये तत्व का प्रतिपादन है। कुंद आचार्य समंत भद्र ने जो स्तोत्र लिखे हैं उनमें न्याय शास्त्र के अनुसार अनेकांत की स्यादवाद की सिद्धि की है आत्मा में। और इसमें सच्चा जो मुक्ति का मार्ग है, जो समय सार में बताया गया है, जो असली श्रद्धा ज्ञान दर्शन चारित्र का स्वरूप है, वो इसमें बताया जा रहा है।
हम्म।
ये ये स्तुति का स्वरूप है। चलो आगे।
सही है। स्वयं को तन्मय हो जाने और पर को केवल जाने, स्वयं में अपनापन भी रहे किंतु पर को बस पर जाने। अरे रे अपने पन के साथ जानने को कहते परमार्थ, और रे अपने पन के बिना जानने को कहते व्यवहार। जानते हो तुम लोकालोक किंतु पर मैं कुछ भी ना करें, जानने में तो बाधा नहीं किंतु करने में हस्तक्षेप। अरे करने में हस्तक्षेप आप भी कभी नहीं करते और ना कर सकते जिन राज, आप ऐसा ही हैं कहते।
देखो, वो कह रहे हैं कि इस जगत में हे भगवान, एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का करता है ही नहीं, लेकिन आप जानता सब है। जानने का निषेध नहीं है। यद्यपि करना और जानना, इन दोनों को एक नए से ही जिनवाणी में कहा है। आत्मा पर का को जानता है और पर को करता है, दोनों एक नए से ही, व्यवहार नए से ही कहा है।
हम्म।
लेकिन फिर भी करता रंच मात्र भी नहीं है और जानता सारे लोकालोक को है।
सही। हम्म।
तो अंतर क्या है कि स्वयं को तन्मय होके जानता है और पर को तन्मय होकर नहीं जानता। तन्मय का अर्थ है उपयोग की एकाग्रता नहीं है। तन्मय माने यही मैं हूँ, ऐसी प्रतीति पूर्वक जानना, इसका नाम है तन्मय होके जानना।
हम्म।
और ये मैं नहीं हूँ, ये मेरे से भिन्न पदार्थ है, इसका कर्ता भोक्ता मैं भी नहीं हूँ, इसमें मैं मेरा कुछ भी हस्तक्षेप नहीं है, न मेरा इसमें न इसका मुझ में। ऐसे जानने का नाम पर को जानना है। तो हे भगवान, आप जानते हो, स्वयं को तन्मय होके जानते हो और पर को तन्मय होकर नहीं जानते हो।
हम्म।
ऐसा नहीं कि उपेक्षा से जानते हो।
हाँ।
जानना तो दोनों का एक सा ही होता है, जानने में कोई अंतर नहीं है, सर्वज्ञता में कोई ऐसा फर्क नहीं पड़ता, फिर वो सर्वज्ञ काय के रहे।
हम्म। हम्म, स्वभाव है। हम्म।
लेकिन उसे ये मैं हूँ ऐसा के साथ जानना स्वयं में वो, वो निश्चय है, और ये मैं नहीं हूँ पर मैं ऐसा बुद्धिपूर्वक जानना, इसका नाम व्यवहार है।
हम्म।
इस तरह जानने की प्रक्रिया आपके अंतर होती है निरंतर। कहते जानने में पर में कोई बाधा नहीं है।
हम्म।
सुमेर पर्वत भी आड़ा आ जाए तो केवल ज्ञान से उस तरफ का देख सकता है, लेकिन करने में रंच मात्र भी नहीं कर सकता कोई द्रव्य किसी का।
हाँ। हम्म।
करने में पूरा ऐतराज है। ये वस्तु का स्वरूप इसमें बता रहे भगवान, ऐसा भगवान को बता रहे, भगवान को ये बता रहे कि हे भगवान, आपने हमें ऐसा बताया है।
सही है। हम्म। हाँ।
देखो ये पंक्ति में ध्यान से, अरे करने में हस्तक्षेप आप भी कभी करते नहीं, फिर और ना कर सकते जिनराज।
तो अच्छे आप भी कभी नहीं। हम्म।
ऐसा नहीं कि आप करते नहीं हैं, चाहें तो कर सकते हैं।
हाँ। हम्म।
आप ना करते हैं और ना कर सकते हैं, और ऐसा ही आपने कहा है, आप ऐसा ही कहते हैं।
हम्म। सही है। हम्म।
माने ये मैं अपनी बात नहीं कह रहा हूँ, आपकी दिव्य ध्वनि से मैंने ये समझा है कि आप पर का कुछ नहीं करते, पर का कुछ नहीं कर सकते, और ये बात हमें को आपने ही समझाई है।
सही है। हम्म। हाँ। सही है। हम्म।
तो क्या फिर आपने समझाई है तो फिर उनकी उनसे क्यों कह रहे?
हम्म।
समझ लो हम अपना पाठ सुना रहे, जो गुरुजी ने हमें कल बताया था, समझाया था, और हमने उसे अंदर में जमा लिया, तो हम दूसरे दिन जैसे गुरुजी को समझाते हैं तो ये भगवान को हम अपना वो समझा रहे कि हे भगवान, हमने तत्व ज्ञान का स्वरूप ऐसा समझा है, आपका स्वरूप ऐसा है और वस्तु का स्वरूप ऐसा है।
हाँ। हम्म। हम्म। ऐसा है।
वो बात वो कह रहे थे।
अरे रे कोई किसी का करे, किसी में ऐसी शक्ति नहीं। ज्ञान के ज्ञेय बने सब द्रव्य, सभी में ऐसी शक्ति कही। अरे सामान्य गुणों में एक अनोखा ऐसा गुण भी आहा, कि जिसके कारण ही सब द्रव्य ज्ञेय बनते ही हैं यह कहा।
आपने बतलाया जिन देव, कहाँ कब क्या कैसा होगा, जानते हैं सब ही सर्वज्ञ, न उसमें फेर फार होगा। और सब निश्चित है हे नाथ, आप यह भी बतलाते हैं। अथा हम सभी सहज ही रहें, आप ऐसा समझाते हैं।
वो ये कह रहे हैं कि देखो गंभीरता से विचार करो कि हे जिनदेव, आपने यही बताया है कि सभी सर्वज्ञ ने बताया है, सभी सर्वज्ञ जानते हैं कि कभी कोई फेरफार नहीं होगा, सब कुछ सुनिश्चित है। जब इस आपके आपने यही समझाया है हमको, तो फिर कुछ करने का भार किसी के माथे पर नहीं रह जाता है, क्योंकि कुछ फेरफार कर ही नहीं सकते, पर का तो कर ही नहीं सकते और अपने में फेरफार नहीं कर सकते, तो किसी के माथे पर कोई भार नहीं रहा। ये तत्व ज्ञान समझने से क्या फायदा है? यही फायदा है ना कि हमने न मालूम अपने माथे पे कितना बोझा दे रखा है कि मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है, और मैंने आज तक ये किया, ये किया। वास्तव में तो आज तक कुछ किया नहीं है और कुछ करना इसके माथे पर है नहीं, और ये जबरदस्ती का बोझा अपने माथे पर ले रखा है। तो आपकी दिव्य ध्वनि में से ये बात हमारी समझ में आई तो सब कुछ फिर सहज होता है। जो होता है वो हमारे को सहज स्वीकार होना चाहिए। देखो अंतिम पंक्ति है, है अरे सभी कुछ बात सहज, बात यह करो सहज स्वीकार।
कुछ सहज बात यह करो सहज स्वीकार।
सब कुछ सहज होना है, ये बात भी तुम स्वीकार नहीं करो, सहज तुम्हें स्वीकृत होनी चाहिए। नहीं साहब, आपने तर्क दे के समझाया, युक्ति दे के समझाई, आगम बताया, तो फिर हमें तो माननी ही पड़ेगी, तो तुम्हारा काम नहीं होने वाला है।
हम्म।
तुम्हारे चित्त में इस तत्व ज्ञान की सहज स्वीकृति होनी चाहिए। तो ये कितना गहरा तत्व ज्ञान भगवान की स्तुति के माध्यम से इसमें रखा गया है, ये भी एक बात है।
सही है। हम्म। हाँ।
और स्तुति में ऐसी बातें होनी चाहिए।
हम्म।
मैंने एक बहुत बड़े विद्वान को ये कहते सुना था कि भगवान से ये कहें कि तुम कुछ नहीं करते, कुछ तुम कुछ लेते देते नहीं हो, तुम ये कुछ नहीं करते, ऐसा क्या ये, ये अच्छा लगता है कि आपने ही सब कुछ दिया है, ये अच्छा लगता है?
हम्म।
भगवान से भक्ति में तो ऐसा कहना ही पड़ता है। माने ये बात सत्य है क्या गलत? यदि असत्य है तो भगवान से असत्य कहना पड़ता है, और वो बात सत्य है तो सत्य नहीं कहना पड़ता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हमें व्यवहार में ऐसा कोई व्यवहार व्यवहार नहीं है, व्यवहाराभास है कि जिसमें जो बिल्कुल परम सत्य नहीं है और उसके विरुद्ध हम बोलते जाएं और कहें कि हमने तो उनकी भगवान की महिमा गाई है।
हम्म। हम्म।
महिमा गाई है कि इल्जाम लगाया है?
सही है।
उन्हें कर्ता कहना, उन पे इल्जाम लगाना है।
हम्म।
ये वास्तव में उनकी भक्ति नहीं है। ये बात इसमें बताई है।
हम्म।
देखो,
अरे कुछ भी करने का भार किसी के माथे पर है नहीं, जिसे जाना है भव से पार सहज ही जावेगा वह सही। निगोद से निकला है जिस तरह उसी विध होगा भव से पार। हे अरे सभी कुछ सहज बात यह करो सहज स्वीकार। जगत के भी हैं जितने काज सहज ही होते हैं जिन राज। किसी का उसमें कुछ ना चले विकल्पों से ना हो कुछ काज। अरे होना तो है बस वही आपने जो जाना जिन राज। नहीं होना है उसमें फिर आपने जो देखा जिन राज। विकल्पों से तोरे कुछ भी काम में होना जाना नहीं, किंतु कर्मों का बंधन तुझे नियम से होगा समझो सही। बहुत ही घाटे का व्यापार अरे समझो मेरे भाई। अधिक क्या कहें जिनेश्वर देव नहीं उलझो उसमें भाई।
ये कहते जिनेश्वर देव ने ये कहा है कि ये जो पर में कुछ करने की बात है, कुछ मांगने की बात है, ये बहुत घाटे का व्यापार है। क्या घाटे का व्यापार है? क्योंकि तेरे विकल्प से अनुसार वहाँ कुछ भी होने वाला नहीं है। तो कहते भाई ठीक है, जैसे अभी इनने कहा था कि नहीं होगा, होगा तो हो जाएगा, अपन मांग तो लो ही, मिल जाएगा तो ठीक।
हम्म।
ऐसी वृत्ति हमारी इस लोक में बहुत होती है।
हम्म।
एप्लीकेशन तो लगा ही दो, मुख्यमंत्री जी आए हैं तो इतनी इतनी बातें मांग तो लो ही, जो कुछ मिलेगा ठीक है, नहीं मिलेगा तो ठीक है।
सही है। हम्म।
ऐ-, ऐसी नहीं। वो कहते हैं घाटे का व्यापार है, क्यों कि उससे विकल्प से होना तो कुछ नहीं उसके अनुसार, लेकिन तुझे कर्म बंद होगा।
माने मुफ़्त में कर्म बंद होगा। तू कहते है हमें मांग लो क्या नुकसान है? तो तुझे मांगने की वृत्ति का कर्म बंद तो हो ही गया और मिलना तो है ही नहीं।
हाँ। सही है। हम्म।
मिलेगा तो मिल जाएगा, ये तो संशय की बात है, ये निर्णय की बात नहीं है।
हम्म।
इसलिए कहते हैं कि ये जो मांगने की वृत्ति की तुम बात करते हो कि मिल जाएगा तो ठीक, नहीं मिल जाएगा तो ठीक, मांगने में क्या दिक्कत है? ये बहुत घाटे का व्यापार है, क्योंकि इससे कर्म का बंध तो तुझे होगा और उससे मिलने तो तेरे को गारंटी से है ही नहीं। चलो हाँ, देखो निगोद से लेके आज तक अब मनुष्य पर्याय में हम आए ना अशैनी पंचेंद्री से सैनी पंचेंद्री में, तो तूने क्या किया था? कुछ नहीं किया था। ऑटोमेटिक आए ना, ऑटोमेटिक प्रक्रिया से निकल के। और अभी सातवें गुणस्थान में ध्यान में जाएगा तो फिर ऑटोमेटिक प्रक्रिया में चढ़ जाएगा विकल्प पूर्वक, वहां भी कुछ नहीं होना है। अभी थोड़ा सा पीरियड तेरे को मिला है तो इसमें तू सारा हाथ पैर मारने की कोशिश करता है। तो इतना निगोद से निकल के तू यहाँ तक आ गया और उसमें तुझे कुछ करने का विकल्प के बिना, और आगे भी ऐसे ही हो जाएगा। तो जब बेहोश था तब भी शांति से सब काम हो गया, जब पूरा होश में आ जाएगा तब भी सब तुझे कुछ नहीं करेगा, शांति से हो जाएगा। लेकिन थोड़ा थोड़ा होश में आया है तो सारी अकल लगाने लग गया है। देखो पढ़ो।
निगोद से अब तक सब कुछ सहज, सात में गुण से मुक्ति तलक, सहज सब कुछ होता आया, सभी को स्वीकृत है अब तलक। बीच का थोड़ा सा यह काल, अरे इसमें भी हो सब सहज, यही है परम सत्य सतपंथ, करो इसको भी स्वीकृत सहज। अभी तक था पूरा बेहोश और अब आगे पूरा होश, अरे ना बेहोशी में किया और जब होगा पूरा होश, अरे तब भी करना है नहीं और अब आया है कुछ होश। अरे ऐसी हालत में प्रभु, अरे करने का आया जोश, उसमें भाई खो मत होश और करने का कुछ मत सोच, सभी कुछ निश्चित है ये भव, अरे इसके बारे में सोच, यही है परम सत्य भूतार्थ, करे मत तू कोई संकोच।
जोश जोश में
अधिक क्या कहें जिनेश्वर देव, अरे तू सोच सोच तू सोच।
कितनी क्लियर स्पष्ट बात है कि निगोद से लेकर अशैनी पंचेंद्री तक तूने बुद्धिपूर्वक कुछ नहीं किया।
और जब सातवें गुणस्थान के बाद बुद्धिपूर्वक कुछ नहीं होगा, यहाँ तक कि अरहंत भगवान हो जाएँगे और अरबों वर्ष तक उसी अवस्था में रहेंगे, चार अघातिया कर्मों को नाश करने का प्रयत्न नहीं करेंगे कि जल्दी मोक्ष में पहुंच जाएं। जब वे ऑटोमेटिक होंगे तब हो जाएंगे, तब भी वो कुछ नहीं करेगा।
हम्म।
और जितना तो पूरा बेहोश था निगोद से लेकर अश्विनी पंचनदी तक, तब कुछ नहीं किया।
सही है। हम्म।
और जब पूरा होश में आ जाएगा तब भी कुछ नहीं कह रहा।
हाँ। हम्म।
अब बीच में थोड़ा थोड़ा होश आया है तो हाथ पैर मारने की सोचता है, मैं ये कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं ये नहीं करूंगा, मैं ये करूंगा।
हम्म। हम्म।
तो कहते हैं इस बेकार, इसको खराब मत कर, जैसा सहज भाव से सब कुछ हुआ है ऐसे ही सहज भाव से तुम इस बात को भी गंभीरता से विचार कर। ये पंक्तियां दो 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 छंद द्वारा पढ़ो। अभी तक था,
अभी तक था पूरा बेहोश और अब आगे पूरा होश। अरे ना बेहोशी में किया और जब होगा पूरा होश। अरे तब भी करना है नहीं और अब आया है कुछ होश। अरे ऐसी हालत में प्रभु अरे करने का आया जोश। जोश में भाई खो मत होश और करने का कुछ मत सोच। सभी कुछ निश्चित है हे भव, अरे इसके बारे में सोच। यही है परम सत्य भूतार्थ, करे मत तू कोई संकोच। अधिक क्या कहें जिनेश्वर देव, अरे तू सोच सोच तू सोच।
मतलब समझ लो ये है ना, इसका संपादन मत कर देना कि साहब डबल हो गया, ये डबल कराया है,
हाँ हाँ, सही है।
है ना।
हाँ।
हाँ, चलो,
आज के निर्णय पर है टिका अरे तेरा भावी इतिहास। अरे तू हो थोड़ा गंभीर, धर्म में ठीक नहीं उपहास। अरे तू एक बार स्वीकार, हृदय की गहराई में पैठ। अरे अंतर में गोता लगा, छोड़ दे अरे व्यर्थ की ऐंठ। अरे समझाते हैं जिन देव, सावधानी से सुनते सभी। किंतु जिसके पांचों संवाय, मुक्ति में जाने के हो अभी। समझ में आता है सर्वांग, अकेले उसको है भरतेश। शेष यों ही आते जाते और सुनते रहते उपदेश।
कितने मार्मिक बात कही है कि देखो तुम्हारा भविष्य का इतिहास इस वर्तमान के आज के निर्णय पर टिका है, इसलिए तुम गंभीरता से उस निर्णय को करो। उस बात में परिहास हंसी में उसको मत टालो और मजाक मत उड़ाओ, बल्कि इस बात को गंभीरता से तुम निर्णय करो और हृदय की गहराई से इसका विचार करके उसको स्वीकार करो।
हम्म। सही है। हम्म।
मुख मुफ्त की अकड़ मत रखो, ऐंठ के मत रहो कि मेरी बात तो ये है, मेरी बात तो ये है।
हाँ, सही है।
तत्व के बीच में ये मेरी मेरी बात करने का ऐंठ के रखने से कोई काम नहीं होगा। और देखो भगवान जो समझाते हैं वो कहते हैं पांचों समवाय मिलेंगे तब ही उसकी समझ में आएगा।
सही है। हम्म। सही है।
यदि तुम ऐसे ऐंठते हो तो इसका मतलब तुम्हारे पांच पांच समवाय नहीं मिले।
हम्म। नहीं आए।
पांच समवाय आएंगे तो तुम्हें जरूर समझ में आएगा। भगवान के समोषण में तो बहुत जीव आते हैं, तो कहते हैं कि जिनके पांच समवाय होते हैं उनकी समझ में ये तत्व ज्ञान आता है, और जिनके पांच समवाय नहीं होते हैं वे ऐसा ही आते जाते रहते हैं, आते हैं बैठते हैं, कुछ सुनते हैं कुछ नहीं सुनते हैं, फिर वापस चले जाते हैं, आते जाते रहे लोग, समझ में मुफ्त में आते जाते रहते हैं, ऐसे भी लोग बहुत होते हैं।
सही है। हम्म। सही है। हम्म। सही। हम्म। सही है। हम्म।
लेकिन जिनकी कालब्धि पकती है, पांच समवाय आते हैं, उनकी ही समझ में ये बात आती है।
आता है। हम्म।
देखो ये छंद सैंतीसवां, फिर शांति से पढ़ो तुम।
हम्म। हाँ। अरे समझाते हैं जिन देव, सावधानी से सुनते सभी, किंतु जिसके पांचों समवाय मुक्ति में जाने के हों अभी, समझ में आता है सर्वांग अकेले उसको हे भरतेश, शेष यों ही आते जाते और सुनते रहते उपदेश।
बस आते हैं सुनते उपदेश सुन के चले चले जाते हैं, ख्याल में आई ना।
<laughs> सही है।
लेकिन वो अभी शिष्य कहता है, मान लो वो उनके कि भाई ये जगत की बगिया को यदि हम नहीं संभालेंगे तो सूख जाएगी, उड़ जाएगी।
हम्म। हाँ। हाँ। सूख जाएगी, हम्म।
इसलिए जगत की बगिया उड़ नहीं जाए, थोड़ी संभाल हमें करनी चाहिए, नहीं तो दुनिया में ऐसा ही रह जाएगा।
हाँ। सही है। हम्म।
तो फिर वो उसका जवाब देते हैं कि दुनिया में इतने बड़े बड़े जंगल हैं, उन्हें कौन संभालता है?
हम्म। सही है।
तेरी बगिया तो एक छोटी सी है, तो उन्हें पानी देता है तो वो संभली रहती है, और सारे जंगलों का क्या होता है?
हम्म। सही। सही है।
ऐसे उदाहरण दे दे करके वो बताते हैं उन्हें कौन खाद पानी देता है, कौन व्यवस्था उनकी करता है, हैं?
हम्म।
जितने पौधे पैदा होते हैं, इसलिए तुम विकल्प छोड़ दे, वो सहज तेरा सब काम हो जाएगा।
हाँ।
पढ़ो।
हम्म। जगत की बगिया समली रहे, अथा कुछ तो करना होगा, उपेक्षा से तो पूरा बाग अरे विखरा विखरा होगा।
अरे रे रहे व्यवस्थित बाग, बागवानी करनी होगी। सब रहे व्यवस्था ठीक, व्यवस्था करवानी होगी। वनों को कौन व्यवस्थित करे और दे कौन खाद पानी। वे स्वयं फू फले फूले सहज ही बिना खाद पानी। हजारों पक्षी कलरव करें और चौपाए पशु बिचरें। सभी वन हरे भरे नित रहे, मिले ना उन्हें खाद पानी। अरे हैं बान अरे <clears throat> अरे हैं बागों से वन अधिक, पालतू पशुओं से पशु अधिक। सहज ही सब रहते सानंद, फूलते फलते हैं सब सहज। सहज ही सारा जग चलता, नहीं कोई कुछ करता है। नहीं करने धरने का काम, सहज ही सहज सहजता है।
पढ़ो।
सहज सारी दुनिया चलती, सहज चलता है सब संसार। अरे तुम रहो निराकुल शांत, नहीं है भव सागर का पार। अरे तुम कुछ विकल्प मत करो और हो जावो भव से पार। सहजता को स्वीकारो बंधु, सहजता जीवन का आधार।
देखो, वो कहते हैं दुनिया में सब काम सहज होते हैं, जितने पशु पालतू पशु हैं जिन्हें आप खिलाते पिलाते हैं, उनसे लाखों गुना अधिक पशु पालतू नहीं है जिनकी कोई चिंता नहीं करता। और वे जंगल में रहते हैं, बहुत आराम से रहते हैं, फलते हैं फूलते हैं, बाल बच्चे होते हैं, खूब मस्त होके रहते हैं। कहाँ तो उनकी व्यवस्था कोई नहीं करता, जैसे इनकी भी नहीं करता है। ऐसे इतने बगिया हैं, इतने वन हैं, तो इसमें से तुम कोई भी कुछ विचार करने की ज़रूरत नहीं है। सारी दुनिया सहज चलती है, तुम उसकी चिंता मत करो, तुम तो निश्चिंत होकर के अपने आत्मा में जाओ, तुम्हें अपना कल्याण करना है तो।
हम्म। अरे तुम हो जावो निश्चिंत और तुम अपने में जावो। स्वयं को जानो पहचानो, स्वयं में स्वयं समा जावो।
काय चेष्टा कुछ भी मत करो और कुछ भी मत बोलो बोल, और कुछ भी ना सोचो भाई, एक आत्म में रमो अमोल। अरे है यही धर्म का मर्म, प्रभु की दिव्य ध्वनि का सार। अरे भरपूर किया रसपान, भरत ने प्रमुदित हुए अपार। हुए वे स्वयं स्वयं में लीन, और सब कुछ भूले भरतेश। जिनेश के चरणों में झुक गए, स्वयं को भूल गए अवदेश।
भूल गए। ऐसा सोचते सोचते उनके अंदर में कि निश्चिंत हो जाओ, तुम जगह कोई काय चेष्टा में मत करो, कोई बोलने की बात नहीं है, कोई सोचने की बात नहीं है, बिल्कुल सहज भाव से इसे स्वीकार कर लो। ऐसा सोचते सोचते भरतेश एकदम अंदर में शांत हो गए और वे भगवान के चरणों में उनका शीश झुक गया। उसी में भक्ति में वो ऐसे तल्लीन हो गए।
हो गए।
हाँ चलो पढ़ो आगे।
स्वयं को भूल गए अवदेश, जिनेश्वर की भक्ति में लीन। जिनेश्वर की भक्ति में लीन, स्वयं में स्वयं हुए तल्लीन। और सब भूल गए थे भरत, एक आत्म में ही थे लीन। ऋषभ के चरणों में झुक गए, पूर्णता भक्ति में तल्लीन। झुके ही रहे, झुके ही रहे, न जाने कब तक भरत नरेश। और जब उठे उठे ही रहे, शांति के सागर भरत नरेश। शांति के सागर भरत नरेश, क्रांति के वाहक भरत नरेश। एकदम अद्भुत ही लग रहे, अरे मुखमंडल के परदेश।
वे एकदम अंदर में भगवान की भक्ति में लीन हो गए तो अंदर में ही चले गए, आत्मा के ध्यान में चले गए। पूजन के बीच में आप ये कहते हैं <coughs> कायो सग्गम करोमि हम, वो ऐसी ही स्थिति का वर्णन है कि भगवान की भक्ति करते करते हमको अपने आत्मा में लीन हो जाते हैं तो उसे काय उत्सर्ग बोलते हैं। तो हम कहते हैं नौ दफे नवकार मंत्र पढ़ लो, वो काय उत्सर्ग हो गया। ऐसे वे एकदम भक्ति करते करते अपने में इतने मगन हो गए और लीन हो गए तो चरणों में झुक गए तो झुके ही रहे, भूल ही गए कि मुझे उठना है। फिर उठे तो उठे ही रहे, ऐसे ऐसे झुके रहे, ऐसे ऐसे उठे। एक दृश्य है। अब इस, इस, इसके चित्र बन सकते हैं, बहुत बढ़िया, कोई चित्रकार हो तो ऐसे चित्र लगाने हैं मुझे, रेखा चित्र, मुझे सुंदरता नहीं चाहिए, टेढ़े टेढ़े हों, लेकिन ये दृश्य को वो बताएं ऐसे ऐसे होना चाहिए, ख्याल में आई ना?
हम्म, सही है। हम्म, सही है। हम्म, सही।
झुके तो झुके ही रहे, वैसे तो उठे ही रहे।
हम्म।
अब उनकी इतनी तल्लीनता को देखकर मंत्री लोग घबराए कि जैसे सब लोग दीक्षा ले गए, वृषभ सेन दीक्षा ले गए और भाई ले गए, ये भी दीक्षा ना ले जाए तो फिर सब खत्म हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनको लगता है ना सब, और जनता भी समझने लगी कि क्या पता वे दीक्षा, माने वे इतने तल्लीन हो गए कि लोगों को ऐसा लगने लगा।
सही है। हम्म।
लेकिन उनको तो अभी लाखों वर्ष तक संसार में मतलब भरत चक्रवर्ती तुम्हें रहना था, तो बस उसके बाद में जो स्वयं ही होश में जैसे आए तो उन्होंने कहा भैया चलो अभी कल वो अपन को वो वगैरह करना है ना, पुत्र जन्म का उत्सव करना है, तो सब लोगों को थोड़ी जान में जान आई।
हम्म। चलो। <laughs> सही। हाँ। हाँ।
पढ़ो। हाँ हाँ।
अरे रे जिन दर्शन के साथ भरत ने निज दर्शन भी किए, भरत ने निज दर्शन भी किए और अपने में ही रम गए। अरे अपने में ही रम गए और अपने में ही जम गए। जमे सो जमे जमे ही रहे, अरे वे ऐसे ही रह गए।
अब ऐसे ही रह गए, इसमें कितना दम है। अब तुमको तो ऐसा कोई वाक्य नहीं है, हैं?
हम्म। सही है।
ऐसे ही रह गए, इसमें कितनी दम है। हमें तो ऐसा लगता है जो बहुत बड़ी बात कह दी। और ऐसे ही जैसे उसमें कहा था ना कि वो, अरे तुम ऐसे कैसे खड़े बाहुबली से, तो उसमें कितना दम है ये भाषा में कि तुम जिंदा भाषा है।
हम्म। हाँ। हम्म। जिंदा भाषा।
अरे बाहुबली तुम वहाँ ऐसे कैसे खड़े, तुम आओ ना, बैठो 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 भाई।
सही है।
हाँ, हाँ, हाँ।
हम्म। भरत दीक्षा ना ले लें अभी सभी मंत्रीगण चिंतित हुए और चातक दृष्टि से सभी भरत की ओर देखने लगे। अरे आंखों आंखों में सभी मनहु उनसे कुछ कहने लगे। यद्यपि बोले कुछ भी नहीं, किंतु वे मन को पढ़ने लगे। उनके मन को पढ़ने लगे और फिर तन को लखने लगे। अरे वे क्या क्या कर सकते, सभी जन यही परखने लगे। श्री श्री वृषभ सेन लघु भ्राता दीक्षा ले गणधर बन गए। भरत भी ऐसा कुछ ना करें, सभी जन यही सोचने लगे। देख कर उन्हें जगत के जीव चकित हो ऐसे ही रह गए। देखते रहे देखते रहे और सब उन्हें देखते रहे। हो गए अरे एकदम मुग्ध, न जाने कैसा जादू हुआ।
सभी को ऐसी शंका हुई, भरत दीक्षा ना ले लें अभी। किंतु वे मन को पढ़ने लगे, धैर्य भी उनका जाने लगा और वे होने लगे अधीर, करें क्या समझ नहीं आता। भरत ने दिया तभी आदेश, चलो अब राजमहल चलते। पुत्र का जन्म हुआ है वहाँ, सभी उनके मुख से सुनते।
हाँ हाँ हाँ।
सभी की आकुलता कम हुई, सभी की चिंता भी कम हुई। भरत हैं अभी एकदम सहज, सहज जनता भी होने लगी और सब लगे लौटने सहज, हृदय में प्रभु की भक्ति लिए। भरत भी चले महल की ओर, प्रभु का चिंतन करते हुए।
अब उनकी स्थिति ऐसी हो गई थी कि उन्हें देखकर सबको शंका होने लग गई थी कि ये अभी दीक्षा ना ले लें। और फिर एकदम उनका उपयोग बाहर आया, सम्यक ज्ञानी धर्मात्मा की ऐसी स्थिति होती है चौथे गुण स्थान वाले की, कि फिर उनको वो विकल्प आया, अभी तो पुत्र जन्म का उत्सव मनाना है। अभी यहाँ चक्ररत्न की बात नहीं करते, माने उनको थोड़ी घर की जिम्मेवारी ख्याल में आई कि वो पुत्र के जन्म का उत्सव नहीं मनाऊंगी तो उस पुत्र की जो माँ है उसको कैसा लगेगा, वो वो, वो विकल्प आया तो उन्होंने कहा चलो भाई चलें।
हम्म। मैं सही है। हम्म। सही है। हम्म।
तो सब लोगों की जान में जान आई कि सब लोग दीक्षा न ले रहे।
हाँ। हम्म।
जब उन्होंने घर में चलने की बात कही तो एकदम लगेगा वे अभी नॉर्मल, अभी तो वे पागल लग रहे थे है?
<laughs> सही है।
सारी जनता को, क्यों?
हाँ।
और अभी भावुकता में आ गए हैं और ये दीक्षा न ले लें, पर अब उन्हें नॉर्मल लगे तो सब भी लोग भी नॉर्मल होने लगे और सब भी तैयारी घर पे चलने की करने लगे।
हम्म। सही है। हाँ।
अब वो वो करते रहे हुए जो, जो भी भक्ति हुई थी, भगवान के दर्शन किए थे, उसका जो खमीर अभी उतरा नहीं था तो वो चिंतन करते हुए चले पड़ो।
हम्म। हाँ। हाँ।
हाँ।
प्रभु का चिंतन करते हुए प्रभु ने जो जो बातें कही उन्हीं का घोलन करते हुए, उन्हीं का मंथन करते हुए, उन्हीं को धारण करते हुए और अवधारण करते हुए, उन्हीं का मनन और स्मरण विविध विध चिंतन करते हुए, महल की ओर चले भरतेश और जनता भी चलने लगी। सभी को अपने अपने काम याद आने लगते हैं। अभी भरत को भी आई अब सुनो जगत जन पुत्र जन्म की याद, और सोचने लगे भरत उसके उत्सव की बात। इस प्रकार भरतेश ने जिनवर दर्शन आज पूर्ण भक्ति भाव से की पूजन जिन राज। दिव्य ध्वनि के श्रवण का लाभ लिया भरपूर, सबको ही आया प्रभु अति आनंद अपूर्व।
देखो कितनी गंभीर, मतलब आप शुरू से अंत तक देखेंगे और अपने घर में गहराई से इसे पढ़ेंगे तो आपको स्थिति का स्वरूप भी ख्याल में आएगा, भगवान का स्वरूप ख्याल में आएगा, कैसी स्तुति की जाती है एक ख्याल में आएगी, और सच्चा मुक्ति का मार्ग क्या है एक ख्याल में आएगा। एक ज्ञानी धर्मात्मा जो वास्तव में वस्तु का स्वरूप समझता है, वो यदि भगवान के पास जाएगा तो वो क्या सोचेगा, कैसा उसे सोचना चाहिए, उस बात को यहाँ प्रस्तुत किया गया है।
हम्म।
बहुत गंभीरता से प्रस्तुत किया गया है। इसलिए तो मैं कहता हूँ कि मैंने भरत के हृदय में बैठ करके ये लिखा है कि जैसे मैं भरत हूँ, अपन होते हैं ना सामने, और मैं ही जा रहा हूँ, मैं ही कर रहा हूँ, ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में मैं क्या करूँगा, मुझे क्या करना चाहिए, ऐसे कर्तव्य के साथ में ये बात हुई है।
हम्म। सही है। हम्म। हाँ। हम्म।
आप लोग इसको गंभीरता से पढ़ेंगे अपने अंदर में तो आपको बहुत आनंद आएगा और भक्ति का स्वरूप भी ख्याल में आएगा।
कल क्या आने वाला है वो आप एक लाइन में बस बता दें कि कल क्या आपको मिलने वाला है।
कल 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 तो ये जो इसका कोई हिस्सा बाकी रहेगा तो वो आएगा, और नहीं तो साथ में वो जो दूसरा अध्याय आएगा तो उसमें पुत्र जन्म की प्राप्ति का जो उत्सव मनाना है उसकी चर्चा आएगी। और उस चर्चा में खासकर ये आएगा कि भरत जो हैं सारे परिवार को अपने से किस तरह से जोड़ के रखते हैं, किस तरह सबको बुलाते हैं, किस तरह उनको अपनाते हैं, इस तरह की सारी चीज़ें उसमें आएंगी।
तो आप बिल्कुल देखना और सुनना ना भूलें। ठीक तीन बजे से प्रतिदिन प्रारंभ होगा, आप इसका लाभ जरूर लेवें। सभी को सादर जय जिनेंद्र।